दिन भर की सभी बड़ी खबरों के लिए आज ही हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और साथ ही इस बेल आइकन को दबाना ना भूलें, जिससे आपको मिल सके हमारे हर लेटेस्ट वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले।
हेलो दोस्तों, Begusarai से चुनाव लड़ रहे हैं Kanhaiya Kumar. कितनी है उनकी संपत्ति और क्या करते हैं काम? जेएनयू छात्र संघ के पूर्व अध्यक्ष और CPI के टिकट से Begusarai से लोकसभा चुनाव लड़ रहे Kanhaiya Kumar ने मंगलवार को अपना नामांकन पत्र दाखिल कर दिया है। Kanhaiya Kumar के नामांकन जुलूस में हर उम्र वर्ग के लोग शामिल हैं। सबसे अधिक संख्या नौजवानों की रही, उनका उत्साह देखते ही बन रहा था। उनके नामांकन के जुलूस में फिल्म अभिनेत्री Swara Bhaskar, सामाजिक कार्यकर्ता Teesta Shitalwar, CPI नेता Atul Anjan, CPM नेता Hanan Mulla, जेएनयू छात्र संघ की पूर्व अध्यक्षा Shehla Rashid, पूर्व सचिव Rama Naga, छात्र Najib की मांग Fatima Nasim और गुजरात विधायक Jignesh Mewani, Gurmeher Kaur आदि मौजूद रहे। Kanhaiya ने अपने नामांकन पत्र में खुद को बेरोजगार बताया है। वहीं उन्होंने अपनी कुल संपत्ति आठ लाख रुपए बताई है। नामांकन के लिए पेश किए गए हलफनामे में Kanhaiya Kumar ने 2018-19 में अपनी कुल आय दो लाख अट्ठाईस हजार दो सौ नब्बे रुपए बताई है, जबकि 2017 से 18 में उन्होंने अपनी कुल आमदनी छह लाख तीस हजार तीन सौ साठ रुपए दिखाई है। इस हिसाब से उनके पास लगभग साढ़े आठ लाख रुपए की संपत्ति है। Kanhaiya ने अपने नामांकन पत्र में दो वित्त वर्ष की जानकारी दी है। हालांकि आमतौर पर नामांकन के हलफनामे में प्रत्याशियों से पाँच साल की वित्तीय ब्यौरा मांगा जाता है। वहीं Kanhaiya ने पेश वाले कॉलम में खुद को बेरोजगार और स्वतंत्र लेखक बताया है। उनके पास Begusarai के बीहट गांव में विरासत में मिली मात्र डेढ़ डिसमिल गैर कृषि योग्य जमीन है। चुनाव अधिकारी के समक्ष पेश किए गए अपने हलफनामे में Kanhaiya Kumar ने बताया कि अभी उनके पास चौबीस हजार रूपए नकद है, जबकि एक बैंक अकाउंट में एक लाख तिरसठ हजार छह सौ सैतालीस और दूसरे में पचास रूपए जमा है। इसके अलावा Kanhaiya ने अपनी आय को प्रमुख स्रोत किताबों और विभिन्न जगहों पर दिए गए व्याख्यानों की रॉयल्टी के तौर पर पेश किया है। वहीं आपराधिक रिकॉर्ड वाले कॉमल में Kanhaiya ने अपने ऊपर पांच मुकदमों का जिक्र किया है, जो कि उनके जेएनयू के अध्यक्ष रहते हुए दर्ज किए गए थे। हलफनामे के मुताबिक Kanhaiya पर धार्मिक सद्भाव बिगाड़ने, अनधिकृत सभा करने, सरकारी काम में बाधा डालने, धारा 124 ए के तहत नारेबाजी करने समेत कुल पांच आपराधिक मामले दर्ज है और सभी लंबित है।
इस खबर में अभी के लिए बस इतना ही। वीडियो को लाइक करें और अपने दोस्तों के साथ व्हाट्सएप, फेसबुक पर शेयर जरूर करें। जिन दोस्तों ने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है वो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर ले, बेल आइकन को दबाना ना भूले ताकि आपको मिल सके हमारे हर लेटेस्ट वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले। धन्यवाद।